अब चलो साफ आ रहा है, है ना? आवाज आ गई? नहीं आई आवाज? आवाज आई कि नहीं आई? देखो साफ आ रहा है, ठीक आ गई, चलो ठीक, कोई दिक्कत नहीं। फैन ऑफ करो यार, फैन मत चलाओ, ऐसे ही बैठो आगे, बिना फैन के बैठो, बंद करो आवाज़। चलो देखो, अब देखो साफ साफ दिख रहा है स्क्रीन में कि नहीं? चलो ठीक, देखो डन। तो हम लोग कर रहे थे बात, हाँ, NCERT सेकंड चैप्टर सेवन, ठीक। तो microbes का एक यूज हो गया तुम्हारे हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में, और दूसरा यूज जो आपका है microbes का, हाँ ये चैप्टर ठीक कौन सा खोल दिया, सेवन खोल दिया। तो आपका जो microbes का यूज है, microbes का यूज एक तो हो गया किसमें तुम्हारा, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में हो गया, किसमें हो गया, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में, क्लियर। और दूसरा जो यूज हुआ आपका इंडस्ट्रीज में हुआ, किसमें हुआ, इंडस्ट्रीज में, है ना, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में हुआ, और दूसरा किसमें हुआ, इंडस्ट्रीज में, क्लियर। एक तुम्हारा हो गया microbes का यूज किसमें, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में, और दूसरा क्या हुआ बेटा, इंडस्ट्रीज में हो गया। और तीसरा हो गया तुम्हारा सीवेज को ट्रीट करने में, किसको ट्रीट करने में, सीवेज। सीवेज क्या होता है, जो आपका नाली का पानी है, जो आपका नाली का पानी उसे हम क्या कहते हैं, सीवेज कहते हैं, ठीक। तो सीवेज ट्रीटमेंट में यूज होता है, किसमें यूज होता है, सीवेज ट्रीटमेंट में, क्लियर। सीवेज ट्रीटमेंट में यूज होगा। देन इसके साथ साथ सीवेज के साथ साथ, सीवेज के साथ साथ तुम्हारा आ, अब तीसरा यूज तुम्हारा जो होगा सीवेज के साथ साथ जो तीसरा यूज है microbes का, जो यहाँ पे बात की गई वो है तुम्हारा यहाँ पर एग्रीकल्चर में, किसमें होगा, एग्रीकल्चर। तो इस चैप्टर में microbes का यूज कितने चीजों में बताया गया है, तीन चीजों में। एक तो बताया गया बेटा आपका यूज किसमें, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में, दूसरा बताया गया इंडस्ट्रीज में, ठीक है, और देन तीसरा हो गया तुम्हारा एसटीपी सीवेज ट्रीटमेंट में, और चौथा हो गया तुम्हारा एग्रीकल्चर में, ठीक। तो इन microbes के चार यूजेस हमें इस चैप्टर में पढ़ने हैं, क्लियर। तो यहाँ पे अब स्टार्ट करते हैं microbes in human welfare. Microbes in human welfare को बोला है कि बिसाइड द माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स, कह रहा है, देखो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, beside the microscopic plant animals, microbes and the major compound of the biological system on this earth. कह रहा है कि, कि Microscopic plant, animal and microbes के ये सारे मिलाकर क्या बनाते हैं, बायोलॉजिकल सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं। और कह रहा है you have study about the diversity of living organism in chapter class eleventh. Class eleventh में कौन सी डाइवर्सिटी वाली यूनिट कौन सी आपकी, living world, biological classification, plant kingdom और एनिमल किंगडम। वो जो यूनिट है कह रहा है उसके बारे में आपने थोड़ा सा पढ़ा है, तो वहाँ से इस चीज को पहले इस पेज में थोड़ा सा रिकॉल करा रहा है आपको, ठीक है। तो वही चीज मैं आपको रिकॉल कर रहा है। Do you remember which kingdom among the living organism are contain the micro organism? कह रहा है, क्या आपको याद है कि कौन सा किंगडम है जिसमें माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म होंगे, है ना। तो अगर आपको याद है तो आपको याद होगा मोनेरा था, प्रोटिस्टा था, फंजाई था, है ना। देन दूसरा क्वेश्चन क्या पुटअप कर रहा है, दूसरा क्वेश्चन पुटअप कर रहा है कि which are the one that are only microscopic. देखो दो क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन क्या आया, पहला क्वेश्चन आया कि कौन सा, कौन सा किंगडम है जिससे माइक्रोस्कोपिक पाया जाएगा। तो माइक्रोस्कोपिक में मोनेरा भी है, प्रोटिस्टा भी है, फंजाई भी है, ठीक। लेकिन अब बात कर रहा है which one is the, which are the one that only microscopic, वो कौन हो जाएगा, मोनेरा, प्रोटिस्टा, क्लियर, जो केवल माइक्रोस्कोपिक है। दो क्वेश्चन हो गए सर। अब देखो क्या कह रहा है, microbes are present everywhere. अब देखो, अब यहां से थोड़ी सी कहानी शुरू होती है। यहां से क्या कह रहा है कि ये जो microbes है हमारे, microbes हमारी इस अर्थ पे हर जगह प्रेजेंट है, सब जगह। जब आपने मोने, जब आपने मोनेरा पढ़ा था तो आपने पढ़ा था कि जो आपका बैक्टीरिया है वो आपका कॉस्मोपॉलिटन है, हर जगह होगा। आप जमीन में, सॉइल में देखो, आइस में देखो, गर्म पानी में देखो, ठंडे पानी में देखो, हवा में देखो, एवरीवेयर है, है ना। तो microbes कह रहा है, कह रहा है कि आपका जो micro, microbes are present in everywhere in the, हर जगह है। कहां पे? सॉइल में है, कहां है? सॉइल में है, वाटर में है, कहां है? वाटर में है, एयर में है, इनसाइड आवर बॉडी, और हमारी बॉडी के अंदर है। And that other animal and plants, और कह रहा है कि दूसरे एनिमल्स के ऊपर या अंदर, और या फिर कहां? प्लांट्स के ऊपर, ठीक। तो कह रहा है कि ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर microbes ना हो। Microbes are present everywhere. Done, clear. Microbes दुनिया में हर जगह पाया जाता है, clear. Then they, they are present every, present even at the side where no other life form. कह रहा है ये वहां भी हैं जहां पर कोई दूसरी लाइफ पॉसिबल नहीं है। जैसे एग्जांपल के तौर पर बोला है site such as the as a deep inside the geyser, यानी कि थर्मल वेंट, यानी कि जहां पर क्या है, गर्म पानी के झरने, है ना, जहां पे गरम गरम एकदम से गर्म पानी के झरने, 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर है, है ना, वहां पर भी तुम्हारे क्या पाए जाएंगे, microbes देखने को मिलेंगे, है ना। कह रहा है where the under the layer snow, और कह रहा है कि डीप इन सॉइल, कह रहा है जहां पे बहुत गर्म पानी है, थर्मल वेंट्स है, या फिर जहां पे क्या है, डी डीप इन सॉइल, हम बहुत गहराई में चले जाएं, वहां भी तुम्हें microbes मिलेगा। या फिर क्या कह रहा है, under the layer of the Snow several metre thick, कह रहा कि स्नो के ऊपर नहीं, स्नो के अंदर चले जाएं, मतलब दो तीन, दो तीन मीटर स्नो खोद के अंदर घुस जाएं, वहां भी है। ऐसा नहीं केवल स्नो के ऊपर है, सॉइल में नहीं, सॉइल के अंदर भी है, सॉइल के ऊपर तो है ही, बॉडी के ऊपर ही नहीं, बॉडी के अंदर भी है, अदर प्लांट्स के ऊपर ही नहीं, प्लांट्स के अंदर भी है, है ना। आप लोगों ने पढ़ा था इलेवेंथ में जब पढ़ी होगी प्लांट फिजियोलॉजी, तो वहां पे पढ़ा होगा आपने राइजोम के बारे में बात सु-, सु-, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? आपके जो प्ला-, microbes हैं वहां पे आपने पढ़ा होगा रूट नोड्यूल्स बनते हैं, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, है ना। राइजोबियम का नाम सुना होगा, है ना। तो फंजाई, वो आपकी फंजाई है एक तरीके से, अरे बोलो यार, गलत तो नहीं कह रहा हूं। तो आप वैसे microbes क्या करें, एंड हाईली एसिडिक एनवायरनमेंट, और कह रहा है कि बहुत ज्यादा जहां पर क्या है acidic environment, high temperature, high pH, high temperature में, हाई पीएच पे, गर्म पानी में, ठंडे पानी में, जमीन के ऊपर, जमीन के अंदर, स्नो के ऊपर, स्नो के अंदर, एनिमल के ऊपर, एनिमल के अंदर, प्लांट के ऊपर, प्लांट के अंदर, सब जगह। बोलते हैं ना भगवान हर जगह है, तो microbes हर जगह है, कण कण में व्याप्त है। क्या कह रहा है? कह रहा microbes आर डाइवर्स, कह रहा लेकिन microbes में डाइवर्सिटी है सर। microbes कैसे हैं? डाइवर्स हैं। microbes में प्रोटोजोन्स भी आता है। कौन आता है? प्रोटोजोन। और सर ये प्रोटोजोन एनिमल है, प्रोटोजोन जो है वो क्या है? एनिमल का मेंबर है, लेकिन ये कैसा एनिमल है? यूनिसेलुलर। कैसा एनिमल है? यूनिसेलुलर। प्रोटोजोन एंड कह रहा है microbes बैक्टीरिया भी है, बैक्टीरिया भी एक microbes है, फंजाई भी microbes होती हैं, and microscopic animals and plant viruses. कौन से viruses? Plant viruses, plant viruses, animal viruses. देखो प्लांट वायरस का इसका मतलब क्या है? क्या एनिमल वायरसेस नहीं है? एनिमल वायरसेस में है। इससे बता रहा है कि virus are the obligate parasites. Virus कैसे पैरासाइट है? ऑब्लिगेट। याद दिला रहा है इलेवेंथ की, ये पेज केवल इलेवेंथ एनसीईआरटी को रिकॉल करा रहा है और कुछ नहीं करा रहा है, ठीक है ना। देखिए फिर क्या करा, कह रहा है वायरॉइड्स। सर मैंने कहा था ना वायरस के साथ वायराइड। वायरस क्या होता है सर? वायरस होता है आपका protein plus nucleic acid. Protein plus, protein plus nucleic acid क्या है? Virus, that is nucleoprotein. Then दूसरा तुम्हारा क्या है? वायरॉइड। वायरॉइड क्या होता है? Viroid it's nucleic acid. Viroid क्या है आपका? Nucleic acid. And third one is your prion. Prion क्या है? प्रोटीन। प्रियॉन क्या है भैया? प्रियॉन क्या होता है? प्रोटीन होता है। डन। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे देखो तो ये वाली बातें तुमने कहां पढ़ी थी? तुमने पढ़ी थी सेकंड चैप्टर में बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में। कहां पढ़ी थी? बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन जब आपने पढ़ा था, जब आपने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ा था, तो जब लास्ट स्टेप, लास्ट पेज आपने पढ़ा था बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का, सेकंड चैप्टर का, इलेवेंथ एनसीईआरटी का, जब तुमने लास्ट चैप्टर पढ़ा था तो वहां पे तुमने सबसे पहले पढ़ा था वायरस के बारे में। देखो ये स्ट्रक्चर याद है कि नहीं याद है? ये वायरस है आपका। ये, ये जो पहला वायरस यहां पे दे रहा है, ये that, that is your TMV virus जो प्लांट को इफेक्ट कर रहा है, और ये वो वायरस जो बैक्टीरिया को इफेक्ट कर रहा है साहब, बैक्टीरियोफेज।
ये क्या है तुम्हारा? बैक्टीरियोफेज। मतलब वायरस, वायरस इतना खतरनाक माइक्रोस्कोपिक है कि वो बैक्टीरिया को भी नहीं छोड़ता। वायरस बैक्टीरिया को भी इंफेक्ट करता है, वायरस फंजाई को भी इंफेक्ट करता है, वायरस प्लांट को भी इंफेक्ट करता है, वायरस एनिमल को भी इफेक्ट करता है। लेकिन सुनो, जो वायरस बैक्टीरिया को इफेक्ट करता फिर वो और किसी को इफेक्ट नहीं करता। ऐसे कोरोना है ना तो इंसान को हो रहा है तो प्लांट को ना होगा, ऑब्लिगेट है। कैसा है? ऑब्लिगेट है। बात समझे कि नहीं समझे? और वायरस में देखो, अब ये जो तुम्हें इसमें पत्ती नुमा स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं ना, इनको कैप्सिड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कैप्सिड्स। क्या कहते हैं? कैप्सिड्स। और इसके अंदर जो ये आपको रेड रेड बॉल्स दिख रही हैं, ये इसका क्या है? आरएनए, यानी कि जेनेटिक मटेरियल, यानी कि न्यूक्लिक एसिड। तो मैंने आपको अभी बताया था ना, मैंने आपको बताया वायरस क्या है तुम्हारा? वायरस होता है न्यूक्लियोप्रोटीन। क्या होता है? Virus is nucleoprotein. Nucleoprotein का मतलब क्या होता है? Nucleic acid plus protein. Virus is nucleoprotein. Virus क्या है? न्यूक्लियोप्रोटीन। उसी पेज पे अगर तुम्हें याद हो अगर क्लास मेरी, तो अब मैंने आपको बताया था virus is a nucleoprotein, nucleic acid plus protein. Done. और ये कैसा, ये कैसा, ये कैसा आ, है पैथोजन? ऑब्लिगेट। कैसा है? ऑब्लिगेट। चलिए ये मैं नहीं पढ़ा रहा हूं, ये केवल मैं रिकॉल करा रहा हूं। इधर देखो बेटा, दूसरी चीज, दूसरा नाम आपने वहां पे क्या पढ़ा? वायराइड्स। वायराइड्स क्या होते हैं आपके? वायराइड्स को किसने खोजा था? टियोडिनर ने। कब खोजा था? 1971 में। 1971 में वायराइड को किसने खोजा? टियोडिनर ने। और इन्होंने बताया कि वायराइड में केवल क्या पाया जाता है? Nucleic acid. और न्यूक्लिक एसिड केवल क्या? आरएनए, डीएनए का नहीं बना होता है, आरएनए का। वो भी सुनो, वो भी आरएनए कैसा? स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट का। स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट का। मॉलिक्यूलर वेट कैसा है? लो है। और ये जो वायराइड है इसमें तुमको याद रखना है, ये काज करता है potato spindle tuber disease. Important है सर, अब याद आ रहा है कि नहीं आता रहा? इलेवेंथ में पढ़ा था, डन। अब इधर देखो, नेक्स्ट जो यहां पे बात कर रहा है वो बात कर रहा है तुम्हारे प्रियॉन की। किसकी बात कर रहा है? प्रियॉन। प्रियॉन, प्रियॉन क्या होता है आपका? Prion is modified protein. Prion क्या है आपका? Prion is, prion is modified protein. ये क्या है तुम्हारा? देखो, abnormally, abnormally folded proteins, abnormally folded proteins होती हैं। और ये इस ये डिजीज अगर एनिमल में बात करें, अगर हम कैटल्स में बात करें तो ये क्या कॉज करता है? Mad cow disease. और अगर इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मैड काउ डिजीज को क्या बोलते हैं? Bovine sponge, bovine, bovine spongiform encephalopathy. Encephalopathy का मतलब क्या है? ये आपके कैटल्स के ब्रेन के ऊपर की जो लेयरिंग्स हैं, मैंने ह्यूमन फिजियोलॉजी में लेयरिंग्स बताई हैं आपकी, पाया मेटर, अरेक्नॉइड, ड्यूरा मेटर, है ना, उसमें इंफेक्शन कॉज करती हैं। Clear sir? दूसरी तुम्हारी ह्यूमन में अगर बात करें तो क्रूप जैकब्स डिजीज कॉज करती हैं किसमें? ह्यूमन में। देन बोलो बात समझ में आई कि नहीं? तो ये तुम्हारे क्या हो गए? microbes में आते हैं। क्लियर सर? आगे बढ़ सकते हैं सर। तो ये केवल मैंने इसलिए बताया कि आपको याद आ जाए कि आपने बचपन में ये कहानी पढ़ी थी। क्लियर? फिर से आ जाते हैं वहीं पे हम। तो कह रहा है प्रोटोजोन्स भी तुम्हारे माइक्रोस्कोपिक हैं, बैक्टीरिया भी माइक्रोस्कोपिक हैं, फंजाई भी माइक्रोस्कोपिक हैं, तुम्हारे microscopic animals, plant viruses, viroid and prion, and that are the proteinaceous infectious agent. तो तुम्हारे प्रियॉन्स क्या होते हैं सर आपके? प्रियॉन देखो दो बार बता रहा है, वहां भी बताया था यहां भी बता रहा है। Prion are the proteinaceous infectious agents. तो फर्स्ट पेज से आपको कहानी का जो जिस्ट मिलता है वो क्या मिलता है? फर्स्ट पेज जब आप देखेंगे तो आपको यहां से जो कहानी का जिस्ट मिलता है वो ये मिलता है कि आपका जो microbes है वो मेजर किसमें पाया जाएगा? आपका मोनेरा का मेंबर है। किसका मेंबर है? मोनेरा का। क्लियर? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? आगे बढ़ सकते हैं, इजाजत सर। तो यहां पे फर्स्ट पेज पे केवल इतनी कहानी आपको रिकॉल की जा रही है कि जो आपने 11th में पढ़ा है, बता रहा है microbes क्या है और microbes किस फाइलम में पाए जाते हैं, क्या किस किंगडम में पाए जाते हैं। क्लियर? कौन कौन से microbes हो सकते हैं। अब यहां पे बात कर रहा है, यानी कि microbes में प्रोटोजोन्स भी हैं, बैक्टीरिया भी है, फंजाई भी है। क्लियर? ये सारे microbes में आते हैं। अच्छा, ऐसा नहीं कि मल्टीसेलुलर नहीं है, मल्टीसेलुलर भी है। ऐसा क्या है कि सारे, सारी फंजाई माइक्रोस्कोपिक है? नहीं, सारी फंजाई माइक्रोस्कोपिक नहीं, लेकिन ईस्ट माइक्रोस्कोपिक है। मैंने बताया था फंजाई जब पढ़ाया था तो मैंने बताया आपको कि आपका जो फंजाई है, फंजाई जो आपका होता है आपका, उसमें कितने क्लासेस थे? चार, phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes. Clear है सर? डन है सर, है ना? तो अब यहां से इतनी बात आती है। अब देखो बेटा, अब बोल रहा है यहां से कि माइक, अब यहां पे रीड करो, microbes like the bacteria, microbes like the bacteria and the many fungi they grow in the nutritive medium to form a colony. करा कि ये यहां पर जो microbes हमने बात की है, इनमें से अगर हम बात करें किसकी, बैक्टीरिया की, अगर हम बात करें फंजाई की, तो इनको न्यूट्रिटिव मीडियम अगर दे देंगे, न्यूट्रिटिव मीडियम मतलब खाने पीने को, तो इनको हम ग्रो कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? ग्रो कर सकते हैं। लेकिन वायरस को ग्रो नहीं कर सकते। किसको नहीं ग्रो कर सकते? क्योंकि वायरस को ग्रो होने के लिए लिविंग सिस्टम चाहिए, है ना। वो जब आपकी बॉडी के अंदर जाता है तो लिविंग है, बॉडी के बाहर है तो कैसा है? नॉन लिविंग। बोलो बात समझ में आई कि नहीं? वायरस लिविंग कब है? जब बॉडी के अंदर है। बॉडी के बाहर है तो कैसा है? नॉन लिविंग है। बात समझ में आई कि नहीं? तो जो आपका वायरस है, वायरस की हम कॉलोनी नहीं बना सकते, लेकिन बैक्टीरिया की और फंजाई की कॉलोनी बना सकते हैं। आप कहोगे सर इसको बनाने की जरूरत क्या है? अरे हम जिसके बारे में जानना चाहते हैं उसको देखना पड़ेगा ना।
भैया जिससे दो, जिसके बारे में तुम जानना चाहते हो उससे दोस्ती करते हो ना, उससे डेटिंग करते हो ना। अरे बोलो भैया, गलत तो नहीं कह रहे। अगर तुम्हें किसी के बारे में जानना है तो उसको देखना पड़ेगा, उसके साथ रहना पड़ेगा, तभी तो समझ में आएगा कि अच्छा आदमी है कि बुरा आदमी है। अरे बोलो भाई, क्लियर? तो वायरस कैसे काम करता है, बैक्टीरिया कैसे काम करता है, फंजाई कैसे काम करता है, उसके बारे में जानना है तो उसको देखना पड़ेगा, और देखना पड़ेगा तो अपने दिल के पास रखना पड़ेगा, उसके लिए उसकी कॉलोनी बनानी पड़ेगी। नहीं आई बात समझ में? आई कि नहीं आई? आई या नहीं आई? लेकिन साहब वायरस की कॉलोनी नहीं बना सकते, क्योंकि इसको खाने को दोगे तो खाएगा नहीं। ये कहता है हम इंसान को खाएंगे, प्लांट को खाएंगे, बैक्टीरिया को खाएंगे। ये लिविंग सिस्टम में रहता है, नॉन लिविंग सिस्टम में नहीं रहता। तो इसकी कॉलोनी बना नहीं, बनाई नहीं जा सकती। अब देखो यहां से क्या बोला है, तो such cultures are useful in the study on the micro organism. तो इनकी जो स्टडी करनी होती है तो हम क्या बनाते हैं, इनकी कॉलोनी बनाते हैं और तब इनकी स्टडी करते हैं। लेकिन वायरस के केस में ऐसा पॉसिबल नहीं है। उसको क्या चाहिए, लिविंग सिस्टम, क्योंकि वायरस बॉडी से बाहर है तो कैसा है, नॉन लिविंग, और अगर बॉडी के अंदर है तो कैसा है, लिविंग है। डन, क्लियर? अब सुनिएगा सर, अब इस बात को समझाने के लिए सर देखिएगा, यहां पे आपके सामने दो फोटोग्राफ्स दिए हैं अगले पेज पे, दिख रहे हैं आपको? देखो ये एक पेट्री डिस्क है और ये एक दूसरी पेट्री डिस्क है। और इस पेट्री डिस्क में हमने क्या किया, इस पेट्री डिस्क में हमने पहले न्यूट्रिटिव मीडियम दिया, और न्यूट्रिटिव मीडियम बनाने के लिए हम यूज करते हैं एग्रोज का। किसका? एग्रोज। एग्रोज जो होता है आपका वो अगार अगार से निकलता है। किससे निकलता है? और मैंने आपको बताया इलेवेंथ में कि अगार अगार जो होता है आपका वो सीवीड है। क्या है? सीवीड है। सीवीड किससे निकलता है? रेड एल्गी से। अगार अगार किससे निकलता है? रेड एल्गी से। अगार अगार किससे निकलता है? रेड एल्गी से। जिलेडियम और ग्लासिलेरिया पढ़ा था आपने, है ना? प्लांट, जब आपने प्लांट किंगडम पढ़ा था तो एल्गी पढ़ा था, वहां पे पढ़ा है सर ने। किससे निकलता है? रेड एल्गी से। तो जिलेडियम ग्लासिलेरिया से जो अगार अगार निकलता है वो दो चीजों से मिलकर बना है। किससे मिलकर बना है? दो, एक एग्रोज और एक एग्रोपेक्टिन। भाई भैंस को खाना खिलाना है ना तो उसको क्या खिलाओगे? रसगुल्ले की भूसे, भूसा खिलाओगे ना। और तुमको खाना खिलाना तो भूसा खाओगे कि रोटी खाओगे? रोटी खाओगे ना। अरे बोलो यार। तो वैसे ही इनको जब खाने में खाना दिया जाता है तो एग्रोज दिया जाता है। क्या दिया जाता है? एग्रोज। तो एग्रोज का जेल बनाया और उसमें बैक्टीरिया डाला। तो देखो ये जो डॉटेड स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं आपको, ये डॉटेड स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ना, ये बैक्टीरिया है। ये क्या है? बैक्टीरिया। तो ये बैक्टीरियल कॉलोनी है। कैसी, किसकी कॉलोनी है? बैक्टीरियल। और सर जो उस पड़ोस में दूसरी पेट्री डिश दिखा रहा है, ये सेकंड पेट्री डिश, इसमें जो आपको ग्रीन ग्रीन पोर्शन दिख रहा है, ये क्या दिखा रहा है? फंगल कॉलोनी। तो फंगस को ग्रो कराना है। आपने देखा होगा जैसे आपके घर में ऑरेंज आया तो ऑरेंज अगर कहीं पता धोखे से कहीं कोने में चला गया तो दो चार दिन बाद देखो तो उस पर ग्रीन ग्रीन वाइटिश वाइटिश लग जाता है। या बहुत दिनों तक कोई ब्रेड का पैकेट रखा रहे फ्रिज में नहीं, फ्रिज के बाहर, है ना। या फिर आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, एक रोटी ले लीजिए, गर्मी तो आई गई है, बेड के नीचे रख दो, दो चार दिन बाद जहां पे मॉइस्चर हो वहां पे उसमें देखिए फंगस लग जाएगा। तो वही फंगस है यहां पर ग्रो कर रहा है। तो ये फंगस की कॉलोनी है, किसकी कॉलोनी है? बैक्टीरिया की। अब कहोगे इसको क्यों दिखा रहे हैं? इसको इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि आपने प्रैक्टिकल तो किया नहीं है, लैब में फंगस तो कॉलोनी ग्रो नहीं कराई है, और इसमें इस बात को बताया जाएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है वो बैक्टीरियल कॉलोनी ग्रो करा रहे थे। अब तुमको कैसे समझाया जाए, तो पहले ही दिखा दिया जा रहा है कि भैया बैक्टीरियल कॉलोनी कुछ ऐसी दिखती है और फंगल कॉलोनी कुछ ऐसी दिखती है। डन है सर। अब इसी पेज पे, इसी पेज पे कुछ और चीजें दिखाई गई हैं। देखो बेटा यहां पे देखो, सबसे पहले यहां पे ये तीन स्लाइड्स दिखाई गई हैं। ये जो तीन स्लाइड्स यहां पे दिखाई गई हैं, इनमें जो ये जो पहली जो स्लाइड दिखाई गई है, इधर आपके दिखाया गया बैक्टीरिया। क्या दिखाया गया? बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के बारे में भी मैंने आपको इलेवेंथ की एनसीईआरटी में पढ़ाया है कि बैक्टीरिया को शेप के बेसिस पर चार टाइप में कैटेगराइज किया गया। कितने टाइप में? चार। जो बैक्टीरिया होता है आपका, उसको अगर हम शेप के बेसिस से बात करें तो कितने टाइप का होता है बेटा? चार टाइप का। एक बताया था कि वो बैक्टीरिया जो होता है तुम्हारा कैसा? रॉड शेप, तो उसे क्या बोलते हैं? रॉड शेप बैक्टीरिया को क्या कहते हैं? बैसिलस। रॉड शेप बैक्टीरिया को क्या कहते हैं? बैसिलस। रॉड शेप बैक्टीरिया को क्या कहेंगे? बैसिलस। बताओ कॉमा शेप को क्या बोलेंगे? बोलो कॉमा शेप को क्या बोलेंगे? बोलो कॉमा शेप को क्या बोलेंगे? कॉमा शेप को क्या बोलेंगे? विब्रियो। देखो पुरानी चीज याद रखनी पड़ेगी। रॉड शेप को क्या बोलते हैं? बैसिलस। कॉमा शेप को क्या बोलते हैं? विब्रियो। स्पायरल शेप को क्या बोलते हैं? स्पायरलम। क्या बोलते हैं? स्पायरल। तो और बताओ स्फेरिकल को क्या बोलते हैं? कोकस। पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? ये फोटोग्राफ्स भी देखे थे। तो यही फोटोग्राफ्स आपको फिर से दिखा रहा है। अब यहां पे जो आपको फोटोग्राफ से दिखा रहा है, और ध्यान से देखिएगा, और ध्यान से देखिएगा सर। और जब मैंने तुमको ये पढ़ाया था तो मैंने बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन बताया था फ्लैजिला के बेसिस पे, अगर याद हो तो, नहीं याद है तो कोई बात नहीं। इधर देखो तो यहां पे दिखा रहा है कि देखो ये जो आपके बैक्टीरिया दिखाए गए यहाँ पे, पहला वाला कौन सा है? रॉड शेप। दूसरा वाला कौन सा है? स्फेरिकल। तीसरा वाला कौन है? रॉड शेप। लेकिन उसके पास देखो क्या दिखाया गया है? फ्लैजिला। या और फ्लैजिला क्या कराता है? मूवमेंट। यानी कि बैक्टीरिया मोटाइल भी होता है और नॉन मोटाइल। बैक्टीरिया के पास अगर मोटाइल है तो उसके पास क्या पाया जाएगा? फ्लैजिला। और अगर उसके पास फ्लैजिला नहीं है तो वो कैसा है? नॉन मोटाइल। अगर बैक्टीरिया के पास फ्लैजिला है तो कैसा होगा? मोटाइल। अगर नहीं है तो नॉन मोटाइल। तो यहां पे जो आपकी फोटोग्राफ्स दिखाई गई हैं, इनको बैक्टीरियल फोटो को कितना मैग्नीफाई किया गया है? पंद्रह हजार टाइम्स क्या किया गया है इसको? फिफ्टीन थाउजेंड टाइम मैग्नीफाई किया गया है, यानी कि जूम करके दिखा रहे हैं, है ना। ऐसे नहीं बोलते फोटो को जूम करके देख लो। तो ये बैक्टीरिया को फिफ्टीन थाउजेंड टाइम जब जूम किया गया तब तुम्हें इतना बड़ा दिख रहा है, वरना बहुत छोटा होता है। Clear sir? Then पड़ोस में यहां पे आपकी तीन फोटोग्राफ्स और दी गई हैं, और इन तीन फोटोग्राफ्स में जो पहली फोटोग्राफ दी गई है देखो बैक्टीरियोफेज है, और इसको आपने इलेवेंथ एनसीईआरटी में अभी मैंने थोड़ी देर पहले दिखाया था। तो ये बैक्टीरियोफेज ये वायरस है, ये तुम्हारा ये भी वायरस है, ये एडिनो वायरस है, ठीक। और ये भी तीसरा वायरस है, ये तुम्हारा टोबैको मोज़ेक वायरस है। पहला वायरस वो वायरस है जो प्लांट को जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर रहा है, दूसरा वो है जो ह्यूमन को इफेक्ट कर रहा है, और तीसरा वो है जो प्लांट को इफेक्ट कर रहा है।
बोलो बात समझ में आई कि नहीं? अब देखो यहाँ पे जो पहला जो वायरस दिया गया है, पहला जो वायरस यहाँ पे दिया गया फोटोग्राफ जिसे बैक्टीरियोफेज कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज में बताओ पहला पार्ट क्या दिखा रहा है? हेड। पहला पार्ट क्या दिखा रहा है? हेड। दूसरा क्या देखो? कॉलर। तीसरा क्या है? टेल। चौथा क्या है? प्लेट। फिर क्या है? पिंग। फिर क्या है? पॉन्क्स। चलो पहला बताओ क्या है? हेड। पहला बताओ हेड। दूसरा क्या है? तीसरा क्या है? चौथा क्या है? प्लेट। पांचवा क्या है? और फिर क्या है? चलो पहला बताओ क्या है? पहला बोलो, पहला बोलो, दूसरा बोलो, दूसरा बोलो, तीसरा बोलो, चौथा क्या है? चौथा बोलो, पांचवा बोलो, और छठा क्या है? पॉन्क्स। तो ये बैक्टीरियोफेज जो है ये किसको इंफेक्ट करता है बेटा? बैक्टीरिया को। Bacteriophage is the virus, bacteriophage is the virus. Then दूसरा फोटोग्राफ जो तुम्हारा दिया वो किसका दिया है? एडिनो वायरस। और एडिनो वायरस किसको इफेक्ट करता है? ह्यूमन को। क्लियर? डन। फोटोग्राफ केवल दिखा रहा है। तीसरा दिखा रहा है बेटा TMV virus, tobacco mosaic virus. शायद ये वही वायरस जिसे सबसे पहले देखा गया था, है ना, टोबैको मोज़ेक वायरस। और ये किसको? टोबैको, बात नाम बता रहा है ना, टोबैको। टोबैको क्या होता है? प्लांट। तो प्लांट को इफेक्ट कर रहा है, तो इसे टीएमवी वायरस कहते हैं। बताओ ये रॉड शेप है कि नहीं? देखो है रॉड शेप की नहीं? तो ये तुम्हारा क्या हो गया? टोबैको मोज़ेक वायरस। और यहां पर देखो इनका मैग्निफिकेशन जो किया गया है, ये कितना मैग्निफिकेशन किया गया है? एक लाख से डेढ़ लाख टाइम्स इसको मैग्नीफाई किया गया है। तो बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया को कितने टाइम्स मैग्नीफाई किया गया था बेटा? पंद्रह हजार टाइम। और वायरस को देखने के लिए कितना टाइम मैग्नीफाई करना पड़ा? एक लाख से पंद्रह लाख टाइम्स क्या किया गया इसको मैग्नीफाई। एक्स का मतलब क्या? मैग्नीफाई करना, है ना, जूम करना। आपकी आसान भाषा में बोले कि फोटो को जूम करके देखना, है ना, तो माइक्रोस्कोप में जब ना बड़ा करके देखते हो तो मैग्निफिकेशन कहते हैं। क्लियर? तो यहां पे जो आपकी फोटोग्राफ्स दी गई है समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अरे बोलो भैया, पहले पेज में किसी को कोई दिक्कत, दूसरे पेज में किसी को कोई दिक्कत? डन है, आगे बढ़ सकते हैं, डन। अब देखो बेटा, अब अगर ये बात समझ में आ गई है देन अपन लोग आ जाते हैं सेकंड थर्ड पेज पे। क्लियर सर? थर्ड पेज में, अब थर्ड पेज में देखो बेटा, थर्ड पेज पे आ जाओ। थर्ड पेज पे देखो microbes in, microbes in household products, मिला कि नहीं मिला? मैंने आपको क्या कहा था कि microbes का यूज हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में हमको पढ़ना है, उसके बाद दूसरा यूज किसमें पढ़ना है? इंडस्ट्रीज में। ठीक, देखो पहला यूज बता रहा है microbes का यूज, microbes का यूज हमारे हाउस होल्ड में क्या है, पहली हेडिंग दिखी। देन दूसरी देखो क्या बता रहा है, microbes in industrial products. Industrial products में हमको क्या पढ़ना है? इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में हमको पढ़ना है कैसे बनती है beer, brandy, whisky, rum, beverage, यानी कि पेय पदार्थ कैसे बनते हैं microbes की हेल्प से। दूसरा टॉपिक इंडस्ट्री में हमको पढ़नी है एंटीबायोटिक्स। क्या पढ़नी है? एंटीबायोटिक्स। और एंटीबायोटिक्स, देन इसके बाद हमको पढ़ना है किसके बारे में? केमिकल्स, एंजाइम और बायोमोलिक्यूल्स जैसे बनाए जाते हैं, जैसे उनको कैसे बनाया जाएगा उसके बारे में पढ़ना है। क्लियर? तो दो टॉपिक हो गए, एक हो गया आपका हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स, दूसरा हो गया तुम्हारा इंडस्ट्रियल, ठीक, इंडस्ट्रियल हो गया। देन तीसरा क्या हो गया आपका? Microbes in sewage treatment, microbes in sewage treatment. Sewage क्या होता है बेटा? नाली का पानी। कैसे नाली के पानी को हम स्वच्छ करें, तो उसी को बोलते हैं microbes इन, और उसमें किससे मदद लेते हैं हम? माइक्रोब से। सीवेज ट्रीटमेंट हो गया, डन। अब देखिएगा सर, सीवेज ट्रीटमेंट के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आपका मिलता है यहां पर, वो तुम्हारा मिलता है क्या? Microbes in production of biogas, है ना। और बायोगैस के बाद देन आपका मिलता है यहां पर, बायोगैस के बाद आपको मिलता है microbes in the bio control agent. मैंने कहा था ना कैसे एग्रीकल्चर में, तो बेसिकली एग्री बायोगैस और मैं इसको इसे हम माइक्रोबियल एजेंट के रूप में कहां यूज कर रहे हैं? एग्रीकल्चर में। बोलो बात समझ में आई कि नहीं? अब देखो इस चैप्टर का सबसे जो और मैक्सिमम पार्ट आपका थोड़ा सा रटने वाला है। अच्छा, हम ये नहीं कह सकते कि कोई भी चैप्टर आपकी एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट नहीं है। Each and every chapter and each and every line is important, ठीक है ना। आपको क्या लगता है, हमने बोल दिया ये 2019 में आई थी, 2019 में, तो हमने अरे सर ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट, अरे तो अगले साल दूसरी लाइन आ जाएगी तो वो इंपॉर्टेंट हो जाएगी। आप समझ है ना। तो आप ये कहें कि नहीं जो आई थी वो इंपॉर्टेंट है ना बाबा, जो नहीं आई वो भी उतनी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वही तो आएगी, है ना। तो हाँ, कुछ ऐसी होती है लाइंस जो बहुत फ्रिक्वेंटली पूछी जाती, बार बार पूछी जाती, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, है ना, कि हाँ फ्रिक्वेंटली वही उठा के कॉमन क्वेश्चंस, है ना। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि एनसीईआरटी में कोई ऐसी लाइन है जो इंपॉर्टेंट नहीं है, आप समझ है ना, कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो और हर एक चैप्टर से एक या दो क्वेश्चन आना ही आना है, है ना। और यहां से सीधा सीधा क्वेश्चन आता है। इस, अब इस चैप्टर में जो समझने वाला एक पोर्शन है, मैक्सिमम पोर्शन आपका जो है वो रटने वाला है, है ना। इसमें जो एक समझने वाला पोर्शन है वो पोर्शन कौन सा है? Microbes in sewage treatment, microbes in sewage treatment. Clear sir? Microbes in sewage treatment. तो देखो अब पहले इसमें कितने पार्ट मैंने बताया आपको, वैसे तो मैंने बताया ना अलग अलग बहुत सारे पार्ट्स हो गए, लेकिन ओवरऑल देखें तो एक हो गया हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट में हो गया, दूसरा हो गया सीवेज, और तीसरा मैं रखता हूं बायोगैस और माइक्रो उसको रखता हूं किसमें, एग्रीकल्चर में। ठीक, तो सबसे पहले मैं चाहता हूं कि मैं आपको microbes इन सीवेज ट्रीटमेंट बता दूं। क्लियर? किसी को कोई डाउट, किसी को कोई दिक्कत है इसमें? नहीं है ना? तो सबसे पहले हम लोग किसकी बात करेंगे? सीवेज ट्रीटमेंट, कि microbes का यूज सीवेज ट्रीटमेंट में कैसे किया जाएगा। अब पहली बात तो यह समझो, इधर देखो बच्चा, सबसे पहली बात तो यह समझने वाली यहां पर है कि साहब ये सीवेज होता क्या है? What is the sewage? Sewage क्या है? सीवेज इज नाली का पानी। <laughs> सीवेज क्या है? नाली का पानी। उस नाली के पानी को बनाने में किसने मदद की है? हमने। अच्छा, microbes नाली का पानी बनाता है। पगलू, नाली का पानी किसने बनाया? हमने। और हमने क्या किया? नाली के पानी में गंदगी क्या है समझो, नाली के पानी में जो नाली में पानी जा रहा है उसमें क्या है? उसमें तुमने अपने कपड़े धुले हैं, तुमने एक शर्ट धुली, पहले उसे खूब साबुन लगाया, फिर साबुन निकालने के लिए उसको जो है पंद्रह बीस बार खगाल दिया या मोटर चला दिया, अपनी मशीन लगा दी, पानी बहता जा रहा है। तो वो जो तुम्हारी वॉशिंग मशीन से या फिर कपड़े धुलते समय जो पानी निकल रहा है, बताओ उस पानी में क्या गंदगी है? थोड़ा बहुत डस्ट है, थोड़ा बहुत तुम्हारी बॉडी की डेड सेल्स हैं और लार्ज अमाउंट में कास्टिक सोडा है। नहीं, मतलब उस पानी में केवल गंदगी पॉइंट वन परसेंट। अगर वो उस गंदगी को तुम हटा दो तो उस पानी को पी सकते हो ना? नहीं। अच्छा, दूसरा क्या होता है, हम लोग सुबह सुबह फ्रेश होने गए, ठीक, फ्रेश होने के लिए हमने क्या किया, फ्रेश होने के बाद हमने फ्लश कर दिया। फ्लश करने में कितनी बाल्टी गई? दो बाल्टी, झमझमा के आवाज आई बढ़िया से, झ झ झ झ झ, बड़ा मजा आ गया। लेकिन उसमें गंदगी क्या? ह्यूमन फीकल मैटर। वो टोटल दो बाल्टी पानी ने तुमने अपने फीकल मैटर को बहाने के लिए कितना पानी बहा दिया? दो बाल्टी। उसमें गंदगी क्या है? केवल तुम्हारा फीकल मैटर। दो बाल्टी पानी वो खराब हुआ? नहीं हुआ? अरे अच्छा, घर की सफाई कर डाली, उसमें क्या गंदगी? मट्टी है। नाली में और क्या डालते हो? तुम्हारे घर फ्रिज आया, फ्रिज से जो आपका वो उसके ऊपर के जो थर्माकोल होते हैं, अच्छा वो आता है तो उसको फोड़ने में मजा आती है, है कि नहीं? या घर में जो पॉलीथीन आया या कोई पुराना कपड़ा है, कचरे में यही तो होता है। तो नाली के पानी में गंदगी कितना परसेंट? पॉइंट वन परसेंट। अगर जो मोहल्ले से निकलने वाली जो, जो ह्यूमन कॉलोनी से जो नाली निकल रही है, उसमें उसमें पानी में गंदगी कितनी है? पॉइंट वन परसेंट की है। मेजर गंदगी क्या है? ह्यूमन एक्सक्रीटा। वरना तो पानी में मट्टी तो पहले से होती है। अगर तुम सीवेज की गंदगी देखो तो उसमें क्या है? उसमें छोटा कंकड़, बड़ा कंकड़, मट्टी है, और साथ ही साथ तुम्हारा क्या है? कॉटन है, कागज है, थर्माकोल है, है ना, लोहे के कुछ छोटे छोटे पिंस होंगे, है ना, और जो यूज्ड मटेरियल आपका जो पॉलीमर्स होंगे वो होंगे, प्लास्टिक होगी। इसके अलावा कुछ है क्या? इसके अलावा तुमने जो सड़ा गला फूड था तो उसमें कुछ न्यूट्रिएंट्स होंगे, बोलो। तो अगर उस पूरी गंदगी को हम देखें तो वो टोटल पानी का कितना है? पॉइंट वन परसेंट है। अच्छा, वही पानी सपोज करो तुम्हारे जाजमऊ से निकल रहा है, ठीक, तो वहां पे इंडस्ट्रीज है, वहां पे चमड़ा फैक्ट्री लगा हुआ है, तो वहां पे क्या होगा? वहां से जो पानी निकल रहा है उसमें थोड़े से हार्मफुल केमिकल्स भी होंगे, लेकिन वो टोटल पानी का कितना परसेंट है? पॉइंट वन परसेंट। कितना परसेंट है? पॉइंट। और उस नाली के पानी में सबसे बड़ा अमाउंट क्या है? ह्यूमन एक्सक्रीटा।
नाली के पानी में जो सबसे ज्यादा अमाउंट है वो किसका है? ह्यूमन एक्सक्रीटा। और ह्यूमन एक्सक्रीटा में क्या है? ऑर्गेनिक मैटर। बात समझिएगा, यहां से कहानी शुरू हो रही है। ह्यूमन एक्सक्रीटा में क्या है? Organic matter. Done. Human excreta में क्या होता है? Organic matter. और ऑर्गेनिक मैटर खाते हैं एरोबिक microbes. कौन से microbes? ऑर्गेनिक मैटर कौन खाता है? बोलो भाई, एरोबिक microbes. कौन से? Aerobic microbes. जो ऑर्गेनिक मैटर जो है उसमें सबसे ज्यादा कौन, या हम कह सकते हैं कि तुम्हारा जो एरोबिक microbes है उसका डिलीशियस फूड क्या है? Human excreta. जैसे तुम्हारा डिलीशियस फूड मोमोज है, तो वैसे ही तुम्हारे जो एरोबिक microbes होते हैं, कौन होते हैं बेटा? Aerobic microbes. एरोबिक microbes का डिलीशियस फूड क्या है? Human excreta. Human excreta is the delicious food. Human excreta is the delicious food किसके लिए? ह्यूमन एक्सक्रीटा डिलीशियस फूड किसका है? एरोबिक microbes का। यानी कि नाले की पानी में जो गंदगी है उसमें बहुत सारे क्या पाए जाएंगे? एरोबिक microbes भी पाए जाएंगे। क्या पाए जाएंगे? बोलो भैया, क्या पाए जाएंगे? एरोबिक microbes पाए जाएंगे। क्या पाए जाएंगे? Aerobic microbes. बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे बोलो यार, क्लियर? तो आपका जो नाली का पानी है उसमें टोटल गंदगी कितना परसेंट है? 0.1%। जो आपका नाली का पानी है उसमें 99% क्या है? वाटर। नाली के पानी में 99% क्या है? वाटर। 0.1% की गंदगी में क्या है? Suspended solids. क्या है तुम्हारे? Suspended solids. और क्या है? Colloidal material. और क्या है? Dissolve material. कितनी चीजें पाई गई सर आपकी? तीन। पहली चीज क्या पाई गई? Suspended solids. सस्पेंडेड सॉलिड में क्या है? सैंड, सिल्ट और क्ले। डन। दूसरी चीज क्या है तुम्हारी? Colloidal material. कोलाइडल मटेरियल में क्या होगा सर आपका? Faecal matter. कौन सा मैटर? Faecal matter. और क्या होगा? बैक्टीरिया। बैक्टीरिया कौन से? एरोबिक वाले। दिमाग में रखिएगा इस बात को, कौन से? एरोबिक। और क्या पाया जाएगा? क्लॉथ। और क्या पाया जाएगा? Paper fibre. Done. Dissolve material में क्या पाया जाएगा सर आपका? डिसॉल्व मटेरियल में पाया जाएगा तुम्हारे nutrients. Nutrients like nitrates, ammonia, phosphorus, sodium, calcium. Done है सर। तो आपका जो नाली का पानी है, अगर उस नाली के पानी से हम ये 0.1% की इंप्योरिटी को हटा दें तो बताओ उसको रीयूज कर सकते हैं कि नहीं? और उस नाली के पानी को सोने पे सुहागा हम क्या करते हैं, पूरा इकट्ठा करके कानपुर का पानी गंगा नदी में डाल देते हैं, फिर बोलते हैं वो पवित्र है। हाँ, गंदा काहे कर रहे हो साहब?
नहीं समझे? तो अब जो साफ पानी है उसमें गंदा पानी मिला रहे हैं तो वो भी गंदा हो जा रहा है। तो अब हम क्या करें कि ये जो अगर 0.1% की गंदगी है इसको नाली से हटा लें और उसके बाद उस पानी को नदी में जाने दें, उसके बाद उसे तालाब में जाने दें। नहीं आई बात समझ में। अब एक बात बताओ कि आपके नाली के पानी में गंदगी क्या है, समझ में आ गई ना? कितने परसेंट है? 0.1%, 0.1%, 0.1%। अब हमें क्या करना है, हमने सोचा कि अगर हम इस पानी को, अपने साफ पानी को गंदा नहीं करना चाहते हैं, उसको रीयूज करना चाहते हैं, तो हम उस, इस गंदगी को वहाँ से क्या कर दें, हटा दें। तो इसी को हम बोलते हैं, इसी को बोलते हैं हम सीवेज ट्रीटमेंट। क्या बोलते हैं? Sewage treatment. नहीं है बात समझ में? तो बताओ सीवेज जो होता है आपका, उसमें मेन एसटीटी वेस्ट क्या है? ह्यूमन एक्सक्रीटा। और ह्यूमन एक्सक्रीटा में क्या है? ऑर्गेनिक मैटर। और ऑर्गेनिक मैटर किसका डिलीशियस फूड है? बोलो, एरोबिक microbes का। किसका है डिलीशियस फूड? एरोबिक microbes का। देखिए sir, we know that large quantity, large quantity of waste water and generated every day in city and town. कह रहा कि हमारे शहरों में पर डे बहुत बड़े अमाउंट में एक क्या निकलता है, वाटर निकलता है, नाले और नालियों के थ्रू निकलता है, है ना। और a major component on this waste is waste water is human excreta. बढ़िया सा क्वेश्चन यहां से मिल रहा है आपको कि जो सीवेज है तुम्हारा, जो नाली का पानी है, उसमें सबसे ज्यादा, मेरे बच्चों, उस नाली के पानी में जो सबसे ज्यादा पाया जाता है, सबसे ज्यादा जो पाया जाता है वो आपका क्या है, वो है वेस्ट मटेरियल में क्या है, human excreta. Human excreta is the major waste product in the sewage treatment, यानी कि ऑर्गेनिक मैटर। कौन सा मैटर? ऑर्गेनिक। अच्छा, नाली के पानी से तुम कपड़ा जो पड़ा है उसे निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो? तुम उसमें पड़ी पॉलिथीन निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो? तुम उसमें पड़ा जो, आ, कंकड़ पत्थर है वो निकाल सकते हो, लेकिन क्या उस पानी में घुले अपने ऑर्गेनिक मैटर, फीकल मैटर को निकाल सकते हो? वो उसमें घुल गया है, वो क्या गया है, घुल गया है। अच्छा, उसको खाने के लिए उसमें क्या पाए जाते हैं? microbes. कौन से? एरोबिक। एरोबिक microbes हम उन्हें कहते हैं जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रेस्पिरेशन करते हैं। डन है सर? क्लियर है सर? तो क्या कह रहा है, waste water in the human excreta, this municipal waste, municipal waste समझ रहे हो ना, म्युनिसिपालिटी जानते हो ना, अरे नगर पालिका यार, municipal, that, that municipal waste is also called sewage. तो बताओ अब किसी को कोई डाउट कि व्हाट इज द सीवेज? कौनों को कोई दिक्कत है इसमें भैया? बोलो चचा। अच्छा, it contain a large amount of organic एंड एंड बोलो भाई microbes. चाचा इसके ऊपर डंडा लगा लो, microbes जो लिखा है इसमें डंडा लगा के लिखो कौन से? एरोबिक microbes. कौन से microbes? एनारोबिक नहीं, एरोबिक। डन डन क्लियर। अब देखो एरोबिक microbes पाए जाएँगे सर, डन। अब इसके बाद देखो क्या कह रहा है सर, कह रहा है many of which are pathogenic. कह रहा उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो पैथोजेनिक हैं। कैसे हैं? पैथोजेनिक है। उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो पैथोजेनिक हैं। कैसे हैं बेटा? पैथोजेनिक है। क्लियर? इनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो पैथोजेनिक हैं। And have you ever wonder here this a huge quantity of sewage on the urban waste water is dispose of daily. और तुमको यह भी पता है शहरों से, गांवों से, कस्बों से डेली बहुत ज्यादा अमाउंट में नाली से, नालों के थ्रू एक बहुत अमाउंट में वाटर बाहर निकाला जा रहा है, और उसमें वो ऑर्गेनिक मैटर भी है और वो हार्मफुल पैथोजन भी है। और उस पानी को तुम कहां भेज रहे हो? गांव में। तुम्हारे गांव में जो है ना, पड़ोस में, जो गांव के पड़ोस में तालाब होता है उसमें जाता है पूरा पानी, नहीं जाता है। और उसी तालाब में जिसमें तुम्हारा फीकल मैटर जा रहा है ना, उसी में अपनी भैंसियां नहलाते हो। और नहलाने कौन जाता है? तुम्हारे बच्चे, छोटे बच्चे, वो उसमें नहाते हैं, स्विमिंग पूल बनाते हैं। नहीं, गलत तो नहीं कह रहा हूं मैं, बोलो। मतलब तो फिर भैया उस साफ पानी को क्यों गंदा करना? और उसमें ऑर्गेनिक मैटर भी, एरोबिक microbes भी। उसके बाद वो बच्चा आएगा, वो गैस, गाय भैंस आएगी, वो गाय भैंस भी उसी पानी को यूज करेगी, तुम्हारा छोटा बच्चा भी उसी को यूज करेगा, और साहब फिर उसे तुम यूज कर रहे हो तो तुम्हारे बच्चे बीमार होंगे, तुम्हारे जानवर बीमार होंगे। नहीं, उसके साथ साथ उस नदी तालाब में जहां पर तुम उस पानी को भेज रहे हो वहां पे भी तो लोग रहते हैं। कौन? मच, तुम्हारे एक्वाटिक एनिमल्स, फिशेस हैं, एम्फीबियंस हैं। सोचो ना कि तुम क्या करो कि तुम्हारे घर में सुबह सुबह तुम उठे और पड़ोसी आकर के तुम्हारे घर में जो है, अ, कूड़ा डाल जाए आके, कैसा लगेगा तुमको? तुम सो के उठे ऊपर से लो भाई कूड़ा लो। नहीं, यही काम तो करते हैं हम, यही तो कर रहे हैं, गलत तो नहीं कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं? पूरे शहर का कचरा ले जाकर के गंगा नदी में डाल रहे हैं, बोले पवित्र कर रहे हैं गंगा नदी को, फिर बोलेंगे गंगा नदी का जल पवित्र है। अब पवित्र रहने दो तो चाचा, तब पवित्र रहेगा। आई बात समझेंगे नहीं? तो क्या कह रहा है? कह रहा है कि this can not be discharge into the natural water bodies, this can not be discharge in natural water body like the river is on stream directly. You can understand why. कि हमें इसको natural water body, natural water body कौन है? तालाब, नदी, झीलें, जो साफ पानी के जो ना तालाब हैं, जो नदी हैं, जो झीलें हैं, बहता हुआ पानी जो है उसमें नहीं डालना चाहिए। क्यों नहीं डालना चाहिए? ये तो बुद्धि होगी ना, एनसीईआरटी के इतना तो दिमाग होगा, ग्यारहवीं पास हो, बोलो भैया, आप समझे कि नहीं समझे? क्या करें एनसीईआरटी कह रहे इतना दिमाग तो लगा सकते हो, क्यों? क्योंकि उसमें हार्मफुल पैथोजन है और वो पैथोजन जब उस वाटर बॉडी में जाएंगे तो वो वहां पे प्रेजेंट जो ऑर्गेनिज्म से उनको इन्फेक्ट करेंगे और वो बेचारे बीमार हो जाएंगे। और उस, अच्छा सुनो, उसी, अच्छा उसी में पाई जाने मछली को तुम खाओगे, तो पहले पैथोजन वहां पहुंचाओ, मछली को बीमार करो और फिर मछली को तुम खाओ तो खुद भी बीमार हो जाओ। तो उनके लिए नहीं तो अपने लिए ऐसा करो क्या कि उस नाले के पानी को नदी या तालाब में डालने से पहले साफ कर लो। नहीं आई बात समझ में। क्या कह रही है एनसीईआरटी? क्या कह रही है एनसीईआरटी? एनसीईआरटी कह रही है चाचा सुनेगा सर, सुनेगा सर, क्या कह रही है एनसीईआरटी? एनसीईआरटी कह रही है बेटा बात सुनेगा, करेगी जो नाला, जो नाला, जो नाले का पानी, जो नाले का पानी जा रहा है ना यहां से, ये नाले का पानी किसी नदी में डालने से पहले, किसी नदी में डालने से पहले उसको थोड़ा छान लो, उसको थोड़ा छान लो, उससे गंदगी को हटा दो। गंदगी को क्या कर दो? हटा दो। छान के गंदगी हटेगी ना? हाँ, कोई बात नहीं, सही हो जाएगा। इधर देखो, तो नदी के इस वाले पानी को नदी में डालने से पहले क्या करना है हमको? साफ करना है। और ये साफ करने की जो टेक्निक है इसी को हम कहते हैं एसटीपी, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। नहीं आई बात समझ में? सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट क्या, क्या काम कर रहा है समझ है ना? नाले के पानी को नदी या तालाब में डालने से पहले उसको साफ करना, इसे क्या कहते हैं? सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। बोलो बात समझ में आई कि नहीं? इसी को हम कहते हैं एसटीपी। क्या कहते हैं बेटा? एसटीपी। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है before dispose, before dispose hence the sewage is treated, treated in the, treated in the sewage treatment plant. गोला मार लीजिए, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का फुल फॉर्म क्या है, शॉर्ट फॉर्म क्या है? एसटीपी। पूछा जा सकता है what is the full form of STP? Sewage treatment plant. वो नाली का पानी, वो नाली का पानी बेटा, वो नाली का पानी जो हम डायरेक्ट वाटर बॉडी में डाल रहे हैं उसको वहां डालने से पहले हम उसे क्या कर लें? साफ कर लें। इसे हम क्या कहते हैं? एसटीपी। क्या कहते हैं बेटा? अब सुनो भैया, इसकी वजह से क्या होगा? टू मेक लेस पॉल्यूटिंग। इसकी वजह से हमारा पानी जो रिजर्वायर है, जो वाटर रिजर्वायर है, वो कैसा हो जाएगा? लेस पॉल्यूटिंग हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? लेस पॉल्यूटिंग। उसमें क्या होगा? पॉल्यूशन कम हो जाएगा। बोलो बात समझ में आई कि नहीं? क्लियर? डन। आगे बढ़े, आइए देखिए ट्रीटमेंट वॉज। अब कह रहा है ये एसटीपी कैसे करना है। देखो दिमाग में तुम्हें रखना पड़ेगा कि तुम्हारा जो नाली का पानी है उसमें साहब है क्या?
उसमें कपड़ा है, उसमें पॉलीथीन है, उसमें थर्माकोल है, उसमें बड़ा कंकड़ है, उसमें छोटा कंकड़ है, उसमें सैंड है, सिल्ट है, क्ले है। अरे बोलो भैया, है कि नहीं है? साथ ही साथ उसमें ऑर्गेनिक मैटर है, साथ ही साथ उसमें पैथोजन है। हाँ ना बोल भाई, क्लियर? तो अब क्या कह रहा है सर? कह रहा है कि, कि treatment of waste water is done by, done by the, done by the heterotrophic microbes naturally present in the sea. बेटा ये हेट्रोट्रॉपिक microbes का मतलब यहां पे क्या है? यहां पे डंडी लगा के लिखो हेट्रोट्रॉपिक microbes कौन से हैं भैया? हेट्रोट्रॉपिक microbes में लिखो प्रोटोजोअन्स, लिखो यहां पे, जहां पे ये लिखा ना हेट्रोट्रॉपिक microbes, मिला कि नहीं मिला? ये कौन है तुम्हारे हेट्रोट्रॉपिक microbes में कौन आएगा तुम्हारा? प्रोटोजोअन्स हो सकते हैं, और क्या हो जाएंगे तुम्हारे? फंजाई हो जाएंगे, और क्या होंगे तुम्हारे? बैक्टीरिया। लिख लो बेटा, हेट्रोट्रॉपिक मतलब वैरायटी आप तुम्हारे क्या पाए जाएंगे? microbes पाए जाएंगे। हेट्रोट्रॉपिक microbes हैं, हेट्रोट्रॉपिक नेचुरल। और देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, मेरी बात पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा भैया, क्या कह रहा है ये जो microbes है यहां पर, ये microbes नेचुरली प्रेजेंट है सीवेज में, तुमको इसमें डालने की जरूरत नहीं है, दे आर प्रेजेंट नेचुरली बेटा जी, ये नेचुरली वाटर में होते हैं, नाली के पानी में बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोअन पहले से होते हैं। क्यों? सीधी सी बात है, वहां पे उनके खाने का पानी, खाने के लिए उनके लिए खाना है, और पीने के लिए पानी है, और सांस लेने के लिए हवा है, उनके लिए फेवरेबल कंडीशन है, है ना। And this treatment is carried out by the two step. आप कह रहा है कि ये जो सीवेज ट्रीटमेंट है ये कितने स्टेप से किया जाता है? दो स्टेप। डन डन। सीवेज क्या है समझ में आ गया, सीवेज ट्रीटमेंट क्यों करते हैं समझ में आ गया, सीवेज में क्या-क्या होता है समझ में आ गया। अब हमें सबसे पहले बात करनी है प्राइमरी ट्रीटमेंट की। किसकी बात करनी है? प्राइमरी। प्राइमरी ट्रीटमेंट क्या है सुनेगा सर, प्राइमरी ट्रीटमेंट समझिए, सुनिए, समझिए और देखिए। इधर आइए सर, देखिए हमने तुमको क्या बताया, हमने तुमको बताया, देखना बेटा, इधर देखो, इधर देखो बेटा, इधर देखो, इधर देखो बेटा, इधर देखो, ये तुम्हारा आ रहा है, देखो, अच्छा कलर चेंज करते हैं, देखो ये तुम्हारा है, ये तुम्हारा है नाला, नाला आ रहा है, है ना, नालियां मिली और बहुत सारा नालियां मिलके क्या बन गया, नाला। अब इस नाले से सुनेगा सर, सुनेगा सर, इस नाले से क्या आ रहा है, सीवेज। क्या आ रहा है, सीवेज। अब बताओ इस सीवेज में तुम्हारे कंकड़ पत्थर है कि नहीं है, है ना, तुम्हारा बड़ा बड़ा कॉटन पॉलीथीन, बड़ा पत्थर है, है ना, बड़े बड़ी चीजें जो सॉलिड, तो उनको छान कर हटा सकते हैं, नहीं हटा सकते हैं, छान के हटा सकते हैं ना। तो यहां पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, नदी से पहले नाले को क्या करेंगे, नाले के, नाले के ऊपर यहां पे क्या करेंगे, हम एक यहां पर जाली लगा देंगे। क्या लगा देंगे? जाली। क्या लगा दी? जाली। अब एक चीज बताओ, कभी तुमने चाय की पत्ती छा-, चाय छानी है क्या? चाय छानी है? जब चाय छानी होगी उसमें चाय की पत्ती ज्यादा पड़ गई हो और छन्नी तुम्हारी छोटी हो, तो जब उस पर तुम डालते हो चाय, तो वो चाय की पत्ती जब पूरी छन्नी में भर जाती है, फिर चाय उसमें नीचे जाना बंद हो जाती है। नहीं होता ऐसा? तो यहां से जो नाले का पानी आ रहा है, इस नाले के जो यहां से नाले का पानी आ रहा है, इसमें से जो कंकड़ पत्थर होंगे वो यहां पर छन्नी में, यहां पे क्या होंगे, इसमें जाली में फंस जाएंगे। होता ना बाथरूम में जब तुम्हारा कचरा फंस जाता है, फिर उसको जाली हटा करके वो कचरा हटा, हटाते हैं तब पानी निकलता है, है ना। तो यहां पर यह प्रॉब्लम होगी कि नहीं होगी? तो या तो एक बंदा यहां पर अपॉइंट करो, यहां पे एक बंदा खड़ा करो जो यहां पर जब ये छन्नी फंस जाए, रुंध जाए तो यहां से उसको हटाए। बोलो भैया, गलत तो नहीं कह रहे हैं? तो एक तरीका यह है। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका क्या है? सुनो, दूसरा तरीका, दूसरा तरीका देखो क्या है। दूसरा तरीका समझो, ये जो नाले का पानी आ रहा है ना, इसके नीचे हमने यहां पे एक छन्नी लगाई। क्या लगाई? छन्नी। और इस छन्नी को हमने क्या किया, सुनिएगा सर, इस छन्नी को हमने मोटर से घुमा दिया। किससे घुमा दिया? मोटर से। ध्यान से देखिएगा, ये छन्नी मोटर से घूम रही है। किससे घूम रही है? मोटर से। ध्यान से देखिए सर, कैसे घूम रही है? मोटर से। अब ये मूविंग है और इसके नीचे यहां पर क्या है सर, आपका टैंक है। एक हमने टैंक बना दिया। अब ऊपर से पानी गिर रहा है, ध्यान से देखिएगा सर, यहां से पानी आ रहा है, ठीक, डन। देखिएगा सर, देखिए सर, ऊपर से पानी आ रहा है। अब यहां पर जो कूड़ा करकट आ रहा है वो कूड़ा करकट इस पे फंस रहा है, लेकिन ये छन्नी कैसी है? मूविंग है। तो जब ये मूविंग है तो कूड़ा करकट यहां पे क्या होगा, इधर गिरता जाएगा। पानी कहां जाएगा? नीचे जाएगा। नहीं, इमेजिन नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? नहीं हुआ। तो ये, ये एक तरीका कैसा है जो हम ऑटोमेटिक तरीका अपना सकते हैं। एक तरीका सर ये भी है कि मैनुअल हम यहां पे एक बंदा खड़ा करें और वो उसको साफ करे। नहीं है बात समझ में। तो हमने यहां पे क्या किया, सुनिएगा सर, यहां पे हमने इसको छान लिया। क्या किया? छान लिया। रुको सर, बैठो। छान लिया हमने, क्या किया, इसको छाना। अब जब छाना तो छानने से क्या हटे इसके? बड़े पार्टिकल्स। कौन से पार्टिकल हटे इसके? बड़े बड़े पार्टिकल्स क्या हो गए? हट गए। किसके बड़े बड़े पार्टिकल? जाओ, किसके बड़े बड़े पार्टिकल हट गए तुम्हारे? पानी के। बड़े वाले पार्टिकल मतलब कौन से? जो कॉटन के फाइबर होंगे, कॉटन होगा, कपड़ा होगा, पॉलिथीन होगा, वो सब इससे हट गया। अच्छा, लेकिन छोटे वा-, अब इसमें जो बताओ सैंड सिट क्ले होगा वो सब यहां चला जाएगा ना? नहीं चला जाएगा। अच्छा एक चीज बताओ, थर्माकोल को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दो तो बताओ क्या वो यहां पे फंसेगा? वो भी यहां चला जाएगा।
क्या लेकिन थर्माकोल पानी में डूबता है? नहीं डूबता। तो अब देखना, अब हमने क्या किया, अब हमने एक दूसरा टैंक लिया, ठीक, दूसरा टैंक, और दूसरे टैंक में हमने ये वाला पूरा वाटर कहां पहुंचा दिया, दूसरे टैंक में पहुंचा दिया। और इस दूसरे टैंक में हमने इस वाटर को थोड़ी देर रखा। कितनी देर रखा? थोड़ी देर। तो यहां पर जो छोटे पार्टिकल होंगे और जो हल्के होंगे, कौन से? छोटे और हल्के, छोटे और हल्के, वो पार्टिकल्स कहां पे आ जाएंगे? ऊपर आएंगे कि नहीं आएंगे? लेकिन वो छोटे इस वजह से यहां छनेंगे नहीं, और हल्के इसलिए वो ऊपर होंगे। लेकिन छोटे और भारी वाले कहां होंगे? नीचे। अच्छा, तुम लोग कभी गए हो स्विमिंग पूल में तो देखो, देखा होगा आपने, एक बड़ी, बड़े, बड़ा सा डंडा होता है, उसमें आगे बड़ी सी छन्नी लगी होती है, और कुछ स्विमिंग पूल में कुछ गिर जाता है तो वो छन्नी से आदमी बाहर से खड़े होकर ही उसमें से निकाल लेता है। तो वैसी छन्नी लेकर यहां पर एक बंदा खड़ा करते हैं जो पूरा ऊपर से नीचे तक पैक्ड होता है, है ना। और वो क्या करता है, यहां से इन वाटर डेब्रीज को हटाता है। किसको हटाता है? वाटर डेब्रीज को।
फिश नहीं होता फिश वॉश में उसमें।
हाँ, वैसे ही कुछ। क्लियर? डन, आगे बढ़ सकते हैं। तो पहला काम क्या किया हमने, छन्नी से छाना, वाटर डेब्री से हटाया, वाटर डेब्री से हटा दी, मतलब हमने बड़ा वाला सॉलिड हटा दिया और हमने छोटा हल्का वाला हटा दिया। अब इसमें क्या है, सैंड, स्लेट, ऐसे नहीं, नाली सुबह सुबह देखो जब आपका जो आता है बंदा वो साफ करता है तो उसमें से देखो बहुत कचरा सा निकलता है, लेकिन वो, वो मट्टी होती है एकदम छोटी छोटी सी, तो वो तो इससे छन के नीचे आ गई होगी, उसे तो रोक नहीं पाए होंगे। और क्या इसके छानने से इसके ऑर्गेनिक मैटर कम हुए? नहीं कम हुए ना, ऑर्गेनिक मैटर भी उतने के उतने बने रहे। बोलो हाँ या ना? ऑर्गेनिक मैटर भी उतने रहे कि नहीं रहे? अब सुनना मेरी बात, अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पानी को, अब हम इस पानी को तीसरे टैंक में ले जाएंगे। किसमें ले जाएंगे? तीसरे टैंक में। और तीसरा टैंक जो होता है, तीसरा टैंक जो होता है, इसको हम लोग कहते हैं सेडिमेंटेशन टैंक। क्या बोलते हैं? Sedimentation tank. Sedimentation क्या होता है? सेडिमेंटेशन वो होता है जब आपके घर में आने वाला जो पानी है, जो आपके नल से पानी आ रहा है, कभी जैसे समरसेबल से नल से बालू आ जाती है, तो उसे तुम क्या करते हो, उसको यूज करने से पहले उसको थोड़ी देर रख देते हो तो पानी थेरा जाता है, बोलते हैं ना थेरा गया है ना, आपकी भाषा में जो बोलते हो, वो पानी थेरा जाने तो फिर नहा लेंगे, है ना। तो थेराना मतलब क्या, वो जो भारी पार्टिकल है वो कहां बैठ जाते हैं, नीचे। तो इसको biology की भाषा में क्या बोलते हैं, सेडिमेंटेशन। ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से भारी पार्टिकल्स कहां पहुंच जाएंगे, नीचे। तो अब हम यहां पे जो वाटर लाएंगे, ध्यान से देखिएगा सर, अब जो हम तीसरे टैंक में ला रहे हैं वाटर, इसमें जो भारी चीजें होंगी वो कहां बैठ जाएंगी, नीचे। कहां बैठ जाएंगी, नीचे। सैंड, सिल्ट के बड़े वाले और छोटे वाले, है ना, पूरा कचरा नीचे बैठ जाएगा। और, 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 और जो ऊपर कुछ बचेगा वो क्या होगा, वाटर।
ठीक, इसे बोलते हैं हम लोग इफ्लुएंट। क्या बोलते हैं? इफ्लुएंट। इसे क्या बोलते हैं? प्रेसिपिटेंट। क्या बोलते हैं? प्रेसिपिटेंट। और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? सेडिमेंटेशन। प्रोसेस को क्या बोलते हैं? सुनो मेरी बात सुनो, इधर देखो मेरी बात सुनो। ये आया नाला, नाले पे लगाई छन्नी, पहले इसे क्या किया? छाना। छानने के बाद इसको दूसरे टैंक में पहुंचाया, वहां से वाटर डेब्री हटाया, फिर उसके बाद इसको तीसरे टैंक में पहुंचाया और वहां पे हमने क्या किया, यहां पर हमने इसका सेडिमेंटेशन कराया। और सेडिमेंटेशन कराना पे हमें कितनी चीजें मिली? दो चीजें, एक मिला इफ्लुएंट और एक मिला प्रेसिपिटेंट। क्या मिला? प्रेसिपिटेंट को बोलते हैं हम लोग प्राइमरी स्लज। क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? प्राइमरी स्लज। क्या बोलते हैं? प्राइमरी स्लज। इस प्रोसेस से हम क्या कर रहे हैं? हम छान ही तो रहे हैं। और बताओ इन तीनों टैंकों में हमने क्या किया? हमने पानी से सॉलिड चीज को हटाया। किसको हटाया? सॉलिड। यहां पे सॉलिड और बड़ी चीज को हटाया, यहां सॉलिड और हल्की चीज को हटाया, और यहां पे सॉलिड और छोटी चीज को हटाया। इसे बोलते हैं हम सीक्वेंशियल ट्रीटमेंट। क्या बोलते हैं? इसे हम बोलते हैं फिजिकल ट्रीटमेंट। क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं फिल्ट्रेशन प्रोसेस। क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं प्राइमरी ट्रीटमेंट। इसी को बोलते हैं। क्या बताओ इस प्रोसेस से तुमने इससे ऑर्गेनिक मैटर हटा पाया? ऑर्गेनिक मैटर क्या तुमने इससे हटाया? तुमको फाइनली ये प्रोसेस करने के बाद तुमको फाइनली कितनी चीजें मिली? दो। एक तो मिला तुमको क्या? एक तो तुमको यहां पे मिला क्या भैया? एक तो मिला प्राइमरी स्लज और दूसरा क्या मिला? इफ्लुएंट। रीड करिए। The treatment, this treatment steps basically involve physical removal of particles. इसमें कैसा रिमूवल होता है? फिजिकल रिमूवल है sir. Large and small form of sewage through the filtration and sedimentation. छान के हटाते हैं या फिर ग्रेविटेशनल फोर्स की हेल्प से हटाते हैं। Clear? And these are removed in the sewage initially. और इनिशियली क्या करेंगे हम उससे और क्या हटाएंगे? फ्लोटिंग डेब्रीज को हटाएंगे and remove by the sequential filtration. मैंने कहा ना इसको सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन कह सकते हैं। Then, then gritty soil small pliable, जो आपके जो छोटे पार्टिकल और भारी हैं वो तो नहीं हटेंगे ना इस प्रोसेस से। देन क्या करेंगे? रिमूव बाय द सेडिमेंटेशन। तो फिल्ट्रेशन करते हैं और सेडिमेंटेशन करते हैं। एंड ऑल सॉलिड, कौन सी चीज हमने हटाई सर? सॉलिड चीज हटाई, सेटल्ड हो गई कहां? नीचे। उसे क्या बोला?
प्राइमरी स्लज। आपसे पूछा जाए what is the primary sludge, तो आप क्या कहेंगे? Solid waste particle, solid waste particle, इसे क्या कहेंगे? Primary sludge. एंड द सुपरनेंट, क्या बोल रहा है बेटा? सुपरनेंट। सुपरनेंट क्या है? जो ऊपर है। सुपरनेंट में क्या है? सुपरनेंट में क्या है सर? सुपरनेंट में क्या है सर? सुपरनेंट में क्या है सर? इफ्लुएंट। अब ये जो इफ्लुएंट है, बताओ इसमें ऑर्गेनिक मैटर है कि नहीं है? इसमें एरोबिक microbes है कि नहीं है? लेकिन इस एरो, इस इफ्लुएंट में सॉलिड सस्पेंडेड सॉलिड्स नहीं है, इसमें बड़ा सा, बड़ा सा कॉटन नहीं है, इसमें फाइबर नहीं है, इसमें कपड़ा नहीं है, यानी कि सॉलिड वेस्ट हमने रिमूव किया। किससे सॉलिड वेस्ट रिमूव किया हमने? प्राइमरी ट्रीटमेंट से। एंड द इफ्लुएंट, अब देखो प्राइमरी, प्राइमरी स्लज मिल गया, अब इसको उठाकर अलग कर देंगे। अब सेकेंडरी ट्रीटमेंट जो तुम्हारा है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट में क्या जाएगा आगे? Effluent. Effluent from primary settling tank take to the secondary treatment. जो आपका प्राइमरी ट्रीटमेंट से हमें क्या मिली? दो चीजें, एक मिली प्राइमरी स्लज और एक मिली आपकी इफ्लुएंट। तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट में कौन जाएगा? इफ्लुएंट। प्राइमरी स्लज नहीं जाएगा, क्योंकि हमें वो, हमने तो वो चीज सेपरेट कर ली ना। नहीं ये बात समझे। अब हमको क्या हटाना है? हटाना है ऑर्गेनिक मैटर। और ऑर्गेनिक मैटर को हटाने के लिए हम मदद लेंगे माइक्रोब से। किससे मदद लेंगे? माइक्रोब से मदद लेंगे। और माइक्रोब से जब मदद लेंगे तो हम उस ट्रीटमेंट को बोलेंगे बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, या उसी को बोलते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट। और ये जो है, ये लाइन सीधे सीधे पूछी गई neet 2011 में। पूछा गया सेकेंडरी ट्रीटमेंट का दूसरा नाम क्या है बेटा? सेकेंडरी ट्रीटमेंट का दूसरा नाम होता है बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट। बोलो बात समझ में आई कि नहीं? आगे का सेकेंडरी ट्रीटमेंट कल पढ़ाएँगे, ठीक है, जाइए। हाँ, वेयर, क्या वेयर, आवाज आ गई। हाँ, क्या कह रहे हैं? हाँ पढ़ाएँगे, वो तो पढ़ाएँगे, पढ़ाऊँगा रात में पढ़ाऊँगा।